पाठ अठारह, कहानी लेखन, Story Writing. एकता में बल। एक बार की बात है, एक शिकारी जंगल में शिकार करने निकला। एक पेड़ के नीचे उसने ताना डाला और जाल बिछाकर लेट गया। कुछ देर बाद कबूतरों का एक झुंड दाना फैला हुआ देखकर नीचे उतरा। जैसे ही कबूतरों ने दाना चुगना शुरू किया, वैसे ही वे जाल में फंस गए। जाल में कबूतरों को फंसा हुआ देखकर शिकारी खुश हो गया। उसने सोचा, अब तो कबूतर फंस ही गए हैं, मैं थोड़ा और आराम कर लूँ। कबूतरों ने अपने को जाल में फंसा देखा तो वे सब डर के मारे रोने चिल्लाने लगे। इस पर उनके मुखिया ने कहा, यह सब करने से अब कोई फ़ायदा नहीं है। हम सभी को मिलकर इस जाल के साथ उड़ने की कोशिश करनी चाहिए। कबूतरों ने वैसा ही किया। जाल के साथ उड़ते हुए वे एक पहाड़ पर पहुँच गए। वहाँ मुखिया कबूतर का मित्र चूहा रहता था। उसने अपने तेज दांतों से जाल को काटकर कबूतरों को आज़ाद कर दिया। सभी कबूतरों ने चूहे को धन्यवाद दिया और उड़ गए। शिक्षा एकता में ही बल होता है। मित्रता। एक दिन नदी में एक पत्ते पर बैठी चींटी पत्ते के साथ बहती चली जा रही थी। वह डूबने ही वाली थी कि तभी एक कबूतर उधर से उड़ता हुआ निकला। चींटी को डूबते हुए देखकर उसे दया आ गई। उसने पत्ते समेत चींटी को नदी से निकाल दिया। इस प्रकार जिस पेड़ पर कबूतर रहता था, चींटी भी उसी पेड़ के नीचे रहने लगी। दोनों में खूब मित्रता हो गई। कुछ दिनों बाद एक पहेलिया उधर से निकला। उसने पेड़ की डाल पर बेखबर बैठे कबूतर को देखकर उस पर तीर चलाना चाहा। अपने मित्र को संकट में देखकर उसे बचाने का उपाय सोचते हुए चींटी बहेलिया के पैरों तक गई और उसके दाएँ पैर में ज़ोर से काट लिया, जिससे बहेलिया का निशाना चूक गया और कबूतर बच गया। इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि हमें सदैव दूसरों की भलाई करनी चाहिए, क्योंकि अच्छाई का फल मीठा और अच्छा भी होता है।
झूठ का फल। एक गाँव में गोलू नाम का एक बालक रहता था। वह बड़ा शरारती था। वह रोज बकरियाँ चराने जंगल जाया करता था और शरारतें किया करता था। एक दिन वह जंगल में एक पेड़ पर चढ़ गया और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा, बचाओ बचाओ, भेड़िया आया भेड़िया आया। गोलू की आवाज़ सुनकर गाँव वाले उसकी सहायता के लिए दौड़े। गाँव वालों ने पूछा, भेड़िया कहाँ है? गोलू ने हँसते हुए कहा, भेड़िया तो आया ही नहीं, मैं तो यूँ ही मज़ाक कर रहा था। गाँव वालों ने गोलू को काफ़ी भला बुरा कहा और वे वहाँ से चले गए। एक दिन जब जंगल में गोलू बकरियाँ चरा रहा था, उसी समय भेड़िया आ गया। भेड़िए को देखकर वह ज़ोर ज़ोर से भेड़िया आया भेड़िया आया कहकर चिल्लाने लगा। गाँव वालों ने गोलू की आवाज़ सुनकर समझा कि वह पुनः शरारत कर रहा है, अतः उसे बचाने कोई नहीं गया। भेड़िए ने गोलू को घायल कर दिया। इसलिए उक्ति है कि हमें शरारत में भी झूठ नहीं बोलना चाहिए।